नमस्कार दोस्तों, मैं विजय तिवारी, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel the book society में, जहां हम आज की क्लास में सब्जेक्ट कोड MPS 001 के क्वेश्चन पेपर को डिस्कस करेंगे, जहां हम ये जानेंगे कि क्वेश्चन किस प्रकार से पेपर में आते हैं और साथ ही साथ हम ये भी जानेंगे कि आंसर हमें किस प्रकार से लिखना है। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं, MPS 001 का संबंध पॉलिटिकल थ्योरी यानी कि राजनीतिक सिद्धांत से है, जहाँ हमारा क्वेश्चन पेपर जो है वो 100 नंबर का होगा और टाइम मिलेंगे हमें 3 घंटे। क्वेश्चन पेपर दो भागों में डिवाइड होगा, एक भाग एक, भाग दो, और टोटल आपको 5 प्रश्नों के उत्तर देने होंगे और एक प्रश्न का उत्तर आप लगभग 500 शब्दों में दोगे। तो एक भाग से आपको 2 क्वेश्चन करने हैं और एक भाग से आपको 3 क्वेश्चन करने हैं। अब हम बात करते हैं कि क्वेश्चन किस प्रकार से होंगे और आंसर हमें कैसे लिखने हैं। तो जैसे कि हमारा पहला क्वेश्चन है, आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत पर एक टिप्पणी लिखिए। तो जब ये क्वेश्चन आएगा, मान लो राजनीतिक सिद्धांत से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आए, मैं ये नहीं कह रहा कि यही क्वेश्चन आए, तो सबसे पहले आप राजनीतिक सिद्धांत को डिफाइन करेंगे। यानी कि जब इसको आंसर लिखोगे आप तो सबसे पहले राजनीतिक सिद्धांत की परिभाषा दोगे कि राजनीतिक सिद्धांत दो शब्दों से मिलकर बना है, जहाँ इंग्लिश में इसे पॉलिटिकल थ्योरी कहते हैं, पॉलिटिकल और थ्योरी। तो पॉलिटिकल का संबंध राजनीति से है, जबकि इस थ्योरी जो वर्ड है ये थ्योरिया से लिया गया है और थ्योरिया का मतलब है चिंतन मनन करना। तो इस तरीके से आप पॉलिटिकल थ्योरी को डिफाइन करोगे। फिर आप उससे रिलेटेड कुछ परिभाषा लिख देना, जो भी आपको कुछ फिलोसफर याद हो या जो भी राइटर्स हैं उनसे रिलेटेड कुछ परिभाषा लिखना। फिर अब ये बताना कि आप जो आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत है वो क्या है और फिर उस पर अपने विचार लिखना। यानी कि सबसे पहले आप क्वेश्चन का इंट्रो लिखोगे, फिर उसके 2-3 लोगों के हिसाब से जो परिभाषाएं दी गई हैं वो लिखोगे। उसके बाद फिर क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत क्या है, मॉडर्न पॉलिटिकल थ्योरी क्या है, फिर उसके बारे में बताओगे और फिर आप अपने व्यूज़ दोगे। तो इस टाइप से जब आप आंसर लिखोगे तो आपको ज़्यादा नंबर मिलने की संभावना रहेगी। बाकी हम चैप्टर की जो वीडियो है हमारी, हम उस वीडियो में जाकर हर चैप्टर से जो कैसे क्वेश्चन बन रहे हैं उसको भी पढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 2 है कि लोकतंत्र की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि का पता लगाइए। तो देखो, लोकतंत्र वाला चैप्टर है हमारा इसमें यूनिट 1 में ही, तो लोकतंत्र की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि का पता लगाइए। तो सबसे पहले आप लोकतंत्र की परिभाषा बताओगे कि लोगों में से लोगों के लिए लोगों द्वारा चुना गया शासन लोकतांत्रिक शासन होता है। फिर आप इसे ये भी बता सकते हो कि लोकतंत्र का मतलब है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की भागीदारी। फिर आप बताओगे लोकतंत्र की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि, यहाँ पर भी आप कुछ लोगों के नाम लिख के उनके परिभाषाएं दोगे। अब लोकतंत्र की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि में आप फ्रांसीसी क्रांति से शुरू करोगे कि फ्रेंच रेवोल्यूशन हुई, फिर वहाँ पर स्वतंत्रता, समानता, भाईचारे का नारा दिया गया। फिर अमेरिका लोकतंत्र के इतिहास के बारे में बताओगे, फिर धीरे धीरे करके भारत के बारे में बताओगे। तो डेमोक्रेसी की यात्रा कहाँ से शुरू हुई और कहाँ तक जारी है और वर्तमान में उसकी क्या भूमिका है, यहाँ तक आप इस तरीके से इसे ले जाओगे। तीसरा क्वेश्चन है कि अधिकारों के अर्थ पर चर्चा कीजिए। तो सबसे पहले आप अधिकार का अर्थ बताओगे, अधिकार क्या होते हैं। तो एक मनुष्य होने के नाते मनुष्य एक सम्मानपूर्वक जीवन जीने का प्रतिभागी है, ऐसे में उसे अधिकारों की जरूरत पड़ती है। शुरुआत में अधिकार प्राकृतिक थे, फिर धीरे धीरे करके मौलिक अधिकार और फिर मानव अधिकारों तक की उनकी जो सफ़र है वो आ गया कि कैसे पहले जो प्राकृतिक अधिकार थे जिसमें स्वतंत्रता का अधिकार था, संपत्ति का अधिकार था, जीवन जीने का अधिकार था, वो कैसे आज फंडामेंटल राइट्स से और ह्यूमन राइट्स बन चुके हैं। ये सब चीज़ें आपको बतानी है, यानी कि पहले नेचुरल राइट थे, फिर फंडामेंटल राइट और ह्यूमन राइट। तो ये सारी चीज़ें कैसे बदल गई हैं और फिर आपको इनके बारे में और फिर जो जो इनके बारे में जो नाम दिए गए किताब में उससे रिलेटेड आपको लिखना है।
सकारात्मक और नकारात्मक स्वतंत्रता पर विस्तृत चर्चा कीजिए। तो पहले तो आप स्वतंत्रता को स्वतंत्रता की डेफिनेशन दोगे कि स्वतंत्रता का अर्थ क्या है। तो मनुष्य के ऊपर प्रतिबंध ना हो, प्रतिबंधों का अभाव ही स्वतंत्रता है। यहाँ पर आपको जॉन स्टुअर्ट मिल के बारे में जरूर लिखना है, फिर सकारात्मक और नकारात्मक स्वतंत्रता की हेडिंग बना के उसके बारे में लिखना है। तो बस हम यहाँ पर ये बात करेंगे क्वेश्चनों का आंसर कैसे लिखना है। बाकी जो डीप वीडियो है वो वहाँ पर आपको जो चैप्टर वाइज वीडियो है वहाँ पर मिल जाएंगी, तो आप वहाँ से अच्छे से अच्छे आप ये आंसर लिख सकते हो। अगला है कि टिप्पणी करिए समानता बनाम असमानता या फिर राजनीतिक समानता। तो इन पांच में से अगर आपको तीन क्वेश्चन आते हैं तो तीन कर सकते हैं आप, और दो आते हैं तो दो। अगर यहाँ से दो आते हैं तो भाग दो से फिर आप तीन क्वेश्चन करोगे, और अगर यहाँ से तीन क्वेश्चन करते हो तो भाग दो से आप दो क्वेश्चन करोगे। तो भाग दो से जो है पहला क्वेश्चन जॉन रॉल्स के न्याय के सिद्धांत पर हमें चर्चा करनी है। तो जॉन रॉल्स की जो न्याय की थ्योरी है उसमें अज्ञानता का जो आवरण है उसके बारे में आपको बताना पड़ेगा। तो सबसे पहले आप जॉन रॉल्स के बारे में बताएंगे थोड़ा सा, फिर न्याय की परिभाषा देंगे, फिर जॉन रॉल्स के न्याय सिद्धांत पर आएंगे। ऐसी स्वायत्तता की अवधारणा पर चर्चा कीजिए। फिर अगला क्वेश्चन है नागरिकता की मार्क्सवादी अवधारणा की व्याख्या कीजिए। जॉन ऑस्टिन की संप्रभुता की अवधारणा की व्याख्या कीजिए, या नागरिक समाज से आप क्या समझते हैं व्याख्या कीजिए। तो इन तमाम क्वेश्चनों में सबसे पहले जो क्वेश्चन पूछा जाए जैसे स्वायत्तता की अवधारणा, तो सबसे पहले आप स्वायत्तता को डिफाइन करोगे। वर्तमान में स्वायत्तता के क्या क्या खतरे हैं ये बताओगे। स्वायत्तता का मतलब होता है अपना निर्णय स्वयं लेने का अधिकार। ऐसी नागरिकता की मार्क्सवादी अवधारणा पे तो सबसे पहले आप कार्ल मार्क्स का थोड़ा सा इंट्रो दोगे, फिर बताओगे कि किस प्रकार से पूंजीवादी शोषण के बारे में बताओगे, और फिर नागरिकता पर मार्क्सवादी विचार बताओगे। ऐसी संप्रभुता, संप्रभुता पर जॉन ऑस्टिन के क्या विचार थे, तो पहले जॉन ऑस्टिन के बारे में बताओगे, संप्रभुता की डेफिनेशन दोगे, और फिर उसे आगे तक आंसर अपना ले जाएंगे आप। सेम सिविल सोसाइटी, नागरिक समाज क्या है, इससे क्या समझते हैं, व्याख्या कीजिए। तो यानी कि कोई भी क्वेश्चन आएगा सबसे पहले आप उसका इंट्रो दोगे, तब उससे आगे बढ़ोगे। अगर आप डायरेक्ट आंसर लिखोगे तो नंबर मिलने की संभावना थोड़ी सी कम हो जाती है। जो इंग्लिश मीडियम वाले हमारे स्टूडेंट हैं वो यहाँ पे अपना क्वेश्चन पेपर देख सकते हैं, यहाँ उनका क्वेश्चन पेपर है, ये सेक्शन टू है और ये सेक्शन वन है। तो आई होप सो वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट कोर्स कोड के साथ, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।